पुराने ज़ार के राज्य में, मुझे मालूम नहीं कब, एक राजा अपनी पत्नी राजकुमारी के साथ रहा करता था। उनके तीन बेटे थे, तीनों नौजवान थे, तीनों बहादुर थे, इतने कि कोई उनकी बहादुरी का वर्णन नहीं कर सकता था। उन तीनों में से जो सबसे छोटा राजकुमार था उसका नाम था इवान ज़ारेविच। एक दिन उनके पिता ने उनसे कहा कि मेरे प्यारे बच्चों, तुम लोग अपने अपने तीर कमान लो, अपने मजबूत कमान की डोरी खींचो और अपने तीरों को जाने दो। जिसके आंगन में तुम्हारा तीर जाकर पड़ेगा उसी घर की लड़की से तुम्हारी शादी कर दी जाएगी। सबसे बड़े ज़ारेविच का तीर एक बोअर के घर में जाकर पड़ा जहां स्त्रियां रहती थीं। दूसरे ज़ारेविच का तीर एक बहुत ही अमीर सौदागर के लाल छज्जे पर जाकर पड़ा जहां एक बहुत ही सुंदर लड़की खड़ी थी। सबसे छोटे ज़ारेविच इवान का तीर बदकिस्मती से एक दलदल में जाकर पड़ा जहां उसे एक टर्राती हुई मेंढकी ने पकड़ लिया। इवान ज़ारेविच अपने पिता के पास आया और बोला, पिताजी, मैं एक मेंढकी से शादी कैसे कर सकता हूँ? क्या वह मेरे बराबर की है? नहीं पिताजी, निश्चित रूप से वह मेरे बराबर की नहीं है। पिता ने कहा, चिंता मत करो, तुमको तो अब मेंढकी से ही शादी करनी पड़ेगी क्योंकि ऐसा लगता है कि यही तो तुम्हारी किस्मत है। इस तरह तीनों भाइयों की शादी कर दी गई। सबसे बड़े बेटे की बोअर की बेटी से, दूसरे बेटे की अमीर सौदागर की बेटी से और सबसे छोटे बेटे इवान की एक मेंढकी से। कुछ समय बाद राज्य के राजा ने अपने तीनों बेटों को फिर बुलाया और कहा, अपनी अपनी पत्नियों से कहो कि वे कल सुबह को मेरे लिए एक डबल रोटी बनाकर रखें। इवान घर लौटा तो उसके चेहरे पर कोई मुस्कान नहीं थी और उसकी भौहें सिकुड़ी हुई थीं। मेंढकी ने राजकुमार से बड़े प्यार से पूछा, टटर, ओ मेरे प्रिय ज़ारेविच इवान, तुम इतने दुखी क्यों हो? क्या आज महल में कोई खराब बात हो गई है? इवान ज़ारेविच बोला, हाँ, खराब बात ही तो हो गई है। मेरे पिता ज़ार चाहते हैं कि तुम कल सुबह को उनके लिए एक डबल रोटी बनाओ। ज़ारेविच, तू मैं बिल्कुल चिंता न करो, तुम आराम से जाकर सो। सुबह का समय काली शाम के समय से ज़्यादा अच्छा सलाहकार होता है। अपनी पत्नी की सलाह मानकर ज़ारेविच सोने चला गया। ज़ारेविच के जाने के बाद मेंढकी ने अपनी मेंढकी वाली खाल निकाल दी और अब वह एक बहुत सुंदर लड़की बन गई थी। उसका नाम था वासिलीसा। वह घर के बाहर निकली और उसने आवाज़ लगाई, ओ मेरी आयाओ और नौकरानियों, तुरंत आओ और मेरे लिए कल सुबह के लिए एक सफ़ेद डबल रोटी बनाओ। बिल्कुल ऐसी ही डबल रोटी जैसी मैं अपने पिता के शाही महल में खाया करती थी। सुबह को जब इवान ज़ारेविच मुर्गे की बांग के साथ सोकर उठा, और ये तो तुमको मालूम ही कि मुर्गे कभी अपनी बांग लगाने में देर नहीं करते, तो उसकी डबल रोटी तैयार थी। वह डबल रोटी इतनी बढ़िया थी कि उसका वर्णन करना मुश्किल था, क्योंकि ऐसी डबल रोटियां तो केवल परियों के देश में ही मिलती हैं। वह दोनों तरफ बहुत सुंदर सुंदर मूर्तियों और शहरों और किलों से सजी हुई थी और अंदर वह बर्फ की तरह से सफ़ेद और पंखों की तरह मुलायम थी। पिता ज़ार उसको देखकर बहुत खुश हुआ और ज़ारेविच को खास धन्यवाद मिला। ज़ार फिर मुस्कुराते हुए बोला, अब एक दूसरा काम और है। तुम सब अपनी अपनी पत्नियों से मुझे कल सुबह तक एक एक कालीन बना कर दो।
ज़ारेविच इवान फिर मुंह लटकाए हुए घर आया तो उसकी मेंढकी पत्नी ने राजकुमार से बड़े प्यार से पूछा, टटर, ओ मेरे प्रिय ज़ारेविच इवान, तुम इतने दुखी क्यों हो? क्या तुम्हारे पिता उस डबल रोटी को देखकर खुश नहीं हुए? इवान ज़ारेविच बोला, नहीं, उससे तो वह बहुत खुश थे, पर अब मेरे पिता ज़ार चाहते हैं कि तुम उनके लिए कल सुबह तक एक कालीन बनाओ। तुम चिंता न करो ज़ारेविच और सोने जाओ, सुबह का समय हमारी जरूर ही सहायता करेगा। ये सुनकर ज़ारेविच इवान सोने चला गया। मेंढकी फिर से वासिलिसा में बदली और बाहर आकर जोर से आवाज लगाई, ओ मेरी प्यारी आयाओ और वफादार नौकरानियों, अब की बार तुम मेरे पास मेरे एक नए काम के लिए आओ और मेरे लिए एक ऐसा रेशम का कालीन बनाओ जैसे कालीन पर मैं अपने पिता राजा के महल में बैठा करती थी। जैसे ही वासिलिसा ने ये कहा कि तुरंत ही उन्होंने उसके लिए रेशम का कालीन बना दिया। सुबह को जब मुर्गों ने बांग दी तब ज़ारेविच इवान जागा और लो वहां तो दुनिया का सबसे सुंदर रेशम का कालीन रखा हुआ था। एक ऐसा कालीन जिसका कोई वर्णन नहीं कर सकता था। उस कालीन में चमकीले रेशम के तारों के बीच सोने चांदी के तार भी बुने हुए थे और वह कालीन तो बस सिवाय तारीफ के और किसी काबिल था ही नहीं। ज़ार पिता उस कालीन को देखकर बहुत खुश था और अपने बेटे को इतने सुंदर कालीन के लिए बहुत धन्यवाद दिया। इसके बाद उसने एक नया हुक्म जारी किया। अब की बार वह अपने सुंदर बेटों की सुंदर पत्नियों को देखना चाहता था और इसके लिए उनको उन्हें अगले दिन पेश करना था। टटर, प्रिय ज़ारेविच, तुम इतने दुखी क्यों हो? क्या किसी ने तुमको महल में कोई बुरी बात कह दी है? हाँ, बुरी बात तो कह दी है। मेरे पिता ज़ार ने हम सबको ये हुक्म दिया है कि हम तीनों अपनी अपनी पत्नियों को उनके सामने ले जाकर पेश करें। अब बताओ कि मैं तुम्हारे साथ कैसे जा सकता हूँ? मेंढकी धीरे से टर्राए और बोली, यह कोई बहुत बुरा तो नहीं हो सकता, पर उससे बुरा भी हो सकता है। ऐसा करो कि तुम अकेले ही जाओ और मैं तुम्हारे पीछे पीछे आऊंगी। जब तुम जोर की आवाज़ सुनो तो तुम उससे डर मत जाना, बस यही कहना, एक बदकिस्मत मेंढकी एक बदकिस्मत बक्से में आ रही है। इवान राजी हो गया, हालांकि उसकी समझ में कुछ नहीं आया। ज़ार के महल में उसके दोनों बड़े भाई अपनी अपनी सुंदर चमकती हुई खुश बढ़िया कपड़े पहने पत्नियों के साथ पहले आए। दोनों ने आकर इवान ज़ारेविच का बहुत मजाक बनाया क्योंकि वह तो अकेला ही आया था। उन्होंने उससे हंसते हुए पूछा, भाई तुम अकेले क्यों आए हो? अपनी पत्नी को साथ लेकर क्यों नहीं आए? क्या तुम्हारे पास उसको ढकने के लिए कोई फटा कपड़ा भी नहीं था? तुम्हें ऐसी सुंदरता मिल भी कहाँ सकती थी? हम इस बात की शर्त लगाते हैं कि उसके पिता के पूरे दलदल के राज्य में ऐसी सुंदरता कोई दूसरी नहीं होगी। और फिर वे हंसते रहे हंसते रहे और फिर एक बहुत जोर का शोर सुनाई दिया। सारा महल कांप गया। वहां बैठे सारे मेहमान डर गए। अकेला ज़ारेविच शांत खड़ा रहा, फिर बोला, डरने की कोई बात नहीं है, मेरी मेंढकी अपने बक्से में आ रही है। सबने देखा कि लाल पोर्च में छह सफेद घोड़ों से जुती हुई एक उड़ने वाली सुनहरी गाड़ी रुकी और उसमें से सुंदर वासिलिसा ने अपना हाथ अपने पति की तरफ बढ़ाया।
इवान उसका हाथ पकड़कर उसको ओक की लकड़ी की बनी हुई भारी भारी मेजों की तरफ ले गया, जिन पर बर्फ की तरह से सफ़ेद मेजपोश बिछे हुए थे और जिन पर बहुत सारे स्वादिष्ट खाने लगे हुए थे जो केवल परियों के देश में ही मिलते थे और वहीं खाए जाते थे। मेहमान लोग भी वहां खुशी से खाना खा रहे थे और बात कर रहे थे। वासिलिसा ने गिलास में से थोड़ी सी शराब पी और जो बाकी बची वह उसने अपनी बानई आस्तीन में डाल ली। फिर उसने तले हुए हंस के कुछ टुकड़े खाए और उनकी हड्डियां अपनी दाईं आस्तीन में डाल ली। दोनों बड़े भाइयों की पत्नी ने ये देख लिया तो उन्होंने भी उसकी नकल करते हुए वैसा ही किया। जब खाना खत्म हो गया तो सब लोग नाचने के लिए उठे। सुंदर वासिलिसा जो वहां एक चमकता तारा लग रही थी सबसे पहले आगे आई। पहले वह अपने राजा जार के सामने झुकी, फिर उसने मेहमानों के सामने सिर झुकाया, उसके बाद अपने खुश पति ज़ारेविच इवान के साथ नाचने लगी। नाचते समय वासिलिसा ने अपनी बाईं आस्तीन हिलाई तो उसमें से कमरे के बीच में एक झील प्रकट हो गई जिससे वहां की हवा ठंडी हो गई। फिर उसने अपनी दाईं आस्तीन हिलाई तो उसमें से सफ़ेद हंस निकलकर झील के पानी में तैरने लगे। जार, वहां बैठे मेहमान, नौकर, यहाँ तक कि भूरी बिल्ली भी जो वहां एक कोने में बैठी थी वह भी सुंदर वासिलिसा की सुंदरता को देखकर हैरान रह गए। इवान के दोनों बड़े भाइयों की पत्नियां तो उसको देखकर बहुत ही जल रही थी। जब उनके नाचने की बारी आई तो उन्होंने भी अपनी बानई आस्तीन हिलाई जैसे वासिलिसा ने हिलाई थी तो उन्होंने तो सारी तरफ शराब फैला दी। उसके बाद उन्होंने अपनी दाईं आस्तीन हिलाई तो उसमें से बजाय हंसों के उनकी हड्डियां निकलकर पिता जार के चेहरे पर जा पड़ी। इससे पिता जार बहुत गुस्सा हो गया और उसने उनको महल के बाहर निकाल दिया। इस बीच इवान ज़ारेविच एक पल तो देखता रहा, फिर वह वहां से किसी तरह बिना किसी के देखे निकल गया। वह तुरंत अपने घर गया, अपनी पत्नी की मेंढकी की खाल ढूंढी और उसको आग में डालकर जला दिया। जब वासिलिसा घर वापस आई तो अपनी खाल ढूंढने लगी पर वह उसको मिली नहीं तो वह बहुत दुखी हो गई और उसकी आंखों में आंसू आ गए। उसने अपने पति ज़ारेविच इवान से कहा, ओ प्रिय ज़ारेविच, ये तुमने क्या किया? अब तो मेरे लिए इस मेढक की बदसूरत खाल पहनने का बहुत थोड़ा सा ही समय बाकी रह गया था। वो समय पास ही था जब हम हमेशा के लिए एक साथ खुशी खुशी रहते। पर अब तुम्हें मुझे एक दूर देश में ढूंढना पड़ेगा जिसका रास्ता कोई नहीं जानता, अमरकोशी के महल का रास्ता। इतना कहकर वह एक सफ़ेद हंस में बदल गई और खिड़की के रास्ते उड़ गई। ज़ारेविच इवान तो ये देख सुनकर बहुत जोर से रो पड़ा। फिर उसने भगवान से प्रार्थना की, उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम की तरफ क्रॉस बनाया और किसी अनजाने सफ़र पर निकल पड़ा। कोई नहीं जानता कि यह सफ़र कितना लंबा था, पर चलते चलते एक दिन वह एक बूढ़े से मिला। उसने बूढ़े को सिर झुकाया तो बूढ़ा बोला, गुड डे ओ बहादुर नौजवान, तू क्या ढूंढ रहा है और किधर जा रहा है? ज़ारेविच इवान ने उसको बिना कुछ छिपाए हुए अपनी बदकिस्मती के बारे में सब सच सच बता दिया।
तो बूढ़े ने पूछा, तो तूने उसकी वह मेंढकी वाली खाल जलाई ही क्यों? ये तूने कितना गलत काम किया। अब तू मेरी बात सुन। वासिलिसा अपने पिता से भी ज्यादा अक्लमंद पैदा हुई थी। वह अपनी बेटी की अक्लमंदी से बहुत जलता था, इसलिए उसने अपनी बेटी को तीन साल तक मेंढकी बने रहने का शाप दे दिया। पर मुझे तुझ पर दया आती है और मैं तेरी सहायता करना चाहता हूँ। ले, यह एक जादू की गेंद ले। इस गेंद को अपने सामने फेंक देना और जिस तरफ ये जाए तू भी इसके पीछे पीछे चले जाना। ज़ारेविच इवान ने बूढ़े को धन्यवाद दिया और उसकी दी हुई गेंद अपने सामने फेंक दी। अब जिधर को भी वह गेंद चली वह उसके पीछे पीछे चल दिया। वह चलता गया, चलता गया। चलते चलते वह एक फूलों वाले मैदान में निकल आया। वहां उसको एक भालू मिला, एक रूसी भालू। इवान ज़ारेविच ने अपन तीर कमान लिया और उसको मारने ही वाला था कि भालू बोला, ओ दयालु ज़ारेविच, मुझे मत मारो। कौन जानता है कि किसी दिन मैं तुम्हारे काम आ जाऊं। इवान ने उस भालू को छोड़ दिया। वहां पर धूप में एक बतख उड़ी जा रही थी, एक सफ़ेद प्यारी सी बतख। ज़ारेविच इवान ने उसको मारने के लिए एक बार फिर अपना तीर कमान उठाया कि वह बतख भी बोल पड़ी, ओ भले ज़ारेविच, मुझे मत मारो, मैं किसी दिन तुम्हारे काम जरूर आऊंगी। सो इवान ने उसको भी छोड़ दिया और आगे चल दिया। आगे चलकर उसको एक बड़ा खरगोश 51 मिला तो ज़ारेविच इवान ने उसको मारने के लिए फिर से अपना तीर कमान निकाला कि तभी उसने कहा, मुझे मत मारो ओ बहादुर ज़ारेविच, मैं बहुत जल्दी ही तुम्हारी सहायता करूंगा। सो इवान ज़ारेविच ने उस बड़े खरगोश को भी छोड़ दिया। अब वह फिर आगे चला तो वह एक समुद्र के किनारे आ गया। उस समुद्र के किनारे पर रेत में एक मछली पड़ी थी। मुझे उस मछली का नाम तो नहीं मालूम, पर वह एक बहुत बड़ी मछली थी और उस रेत पर पड़ी पड़ी मरने वाली हो रही थी। मछली इवान से बोली, ओ ज़ारेविच इवान, मेरे ऊपर दया करो, मुझे इस समुद्र के ठंडे पानी में फेंक दो। ज़ारेविच इवान ने ऐसा ही किया और समुद्र के किनारे किनारे आगे चल दिया। इवान के आगे चलती चलती गेंद इवान को एक झोंपड़ी के पास ले आई। ये एक अजीब सी छोटी सी झोंपड़ी थी जो एक छोटी सी मुर्गी की टांगों पर खड़ी हुई थी। इवान उसको देखकर बोला, इस बूश का, इस बूश का। रूसी भाषा में इसका मतलब होता है छोटी झोंपड़ी। इस बूश का मैं चाहता हूँ कि तू अपना सामने का हिस्सा मेरी तरफ कर ले। और लो, उस झोंपड़ी ने तो अपना सामने का हिस्सा इवान के सामने कर लिया। इवान उसके अंदर घुसा तो उसने देखा कि उसमें तो एक जादूगरनी बैठी हुई है। वह जादूगरनी तो इतनी बदसूरत थी कि उसने इससे पहले कभी इतना बदसूरत कोई देखा नहीं था। उस जादूगरनी ने उसको देखते ही पूछा, ओ इवान ज़ारेविच, तुम यहाँ क्यों आए हो? इवान गुस्से से चिल्लाकर बोला, ओ बूढ़ी बुरा करने वाली, क्या रूस ने तुझे एक थके हुए मेहमान से इसी तरीके से सवाल करना सिखाया है?
बजाय इसके कि तू उसको कुछ खाने को दे, कुछ पीने को दे, हाथ मुंह धोने के लिए थोड़ा सा गर्म पानी दे, तू उससे ऐसा सवाल कर रही है। वह जादूगरनी बाबा यागा थी। तब बाबा यागा ने ज़ारेविच को बहुत सारा खाना दिया, बहुत सारा पीने को दिया और मुंह हाथ धोने के लिए गर्म पानी दिया। ज़ारेविच इवान ये सब करके ताज़ा हुआ। जल्दी ही वह बात करने के लायक हो गया तो उसने उसको अपनी शादी की अजीब कहानी सुनाई। उसने उसे बताया कि कैसे उसकी पत्नी उससे खो गई थी और अब उसकी बस एक ही इच्छा थी और वह थी उसको पाना। जादूगरनी बोली, मुझे सब मालूम है। आजकल वह अमर कोश्ची के महल में है और तुम्हें ये पता होना चाहिए कि वह एक बहुत ही भयानक आदमी है। वह उसकी दिन रात रखवाली करता है और कोई भी उसे कभी भी नहीं जीत सकता। उसकी मौत एक जादू की सुई में है। वह सुई एक बड़े खरगोश के अंदर है। वह खरगोश एक बड़े बक्से के अंदर है। वह बक्सा ओक के पेड़ की डालियों के बीच छिपा हुआ है और वासिलिसा की तरह कोश्ची इस ओक के पेड़ की भी दिन रात रखवाली करता है। इसका मतलब है कि किसी भी खजाने से ज्यादा। तब जादूगरनी ने इवान ज़ारेविच को बताया कि वह ओक का पेड़ उसे कहाँ मिलेगा। सुनते ही इवान उधर की तरफ चल दिया, पर जब उसने ओक का पेड़ देखा तो वह बड़ा नाउम्मीद हुआ। उसे समझ में ही नहीं आया कि वह क्या करे और अपना काम कहाँ से शुरू करे। लो तभी उसका जानने वाला रूसी भालू वहां आ गया। वह पेड़ के पास पहुंचा और उसको जड़ से उखाड़ दिया। जड़ से उखड़ते ही वह पेड़ नीचे गिर पड़ा और उस पर रखा बक्सा भी नीचे गिर गया। नीचे गिरते ही वह बक्सा टूट गया। बक्से के टूटते ही उसमें एक बड़ा खरगोश निकलकर भाग गया। तभी इवान ने देखा कि उसका दोस्त बड़ा खरगोश कहीं से आया और उसके पीछे पीछे भागा। इवान वाले बड़े खरगोश ने कोश्ची वाले बड़े खरगोश को तुरंत ही पकड़ लिया और उसे फाड़ दिया। खरगोश के फटते ही उसमें से एक भूरी बतख निकलकर भागी और आसमान में बहुत ऊंची उड़ गई और गायब हो गई। पर इवान की सुंदर सफ़ेद बतख ने उसका पीछा किया और उसको मार दिया। उसके मरते ही उसमें से एक अंडा निकल पड़ा और वह अंडा समुद्र के नीले पानी में गिर पड़ा। ये देखकर तो ज़ारेविच की जान ही निकल गई। अब वह उसमें से सुई कैसे निकालेगा, कैसे वह कोशची को मारेगा और फिर कैसे अपनी सुंदर बासिलिसा को हासिल करेगा। कि तभी उसने देखा कि वह बड़ी वाली मछली जिसको उसने समुद्र में फेंका था समुद्र में से बतख का अंडा लिए चली आ रही है। उसने अंडा लाकर समुद्र के किनारे की रेत पर फेंक दिया। इवान ज़ारेविच ने तुरंत वह अंडा उठाया और उसे तोड़कर उसमें से सुई निकाल ली जिस पर कोश्ची की जिंदगी निर्भर थी। उसी समय कोश्ची की सारी ताकत हमेशा के लिए जाती रही। इवान ज़ारेविच उस सुई को लेकर उसके राज्य में घुस गया और उसको उस जादुई सुई से मार दिया। उसके एक महल में उसको सुंदर वासिलिसा भी मिल गई। वह उसको लेकर घर आ गया और फिर वे खुशी खुशी बहुत दिनों तक रहे।